हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग सभी कोई अपने अपने घरों में सुरक्षित सुरक्षित होंगे और अच्छी रीति से पढ़ाई सब कर रहे होंगे। तो हम लोग उतने दिन से नागपुरी व्याकरण का अध्ययन कर रहा है और हमने लास्ट है संज्ञा के बारे में अध्ययन किया है है ना। तो आज हम व्याकरण में, नागपुरी व्याकरण में आज हम सर्वनाम के बारे में पढ़ेंगे कि ये नागपुरी भाषा में सर्वनाम किसे कहते हैं, ठीक है। और क्लास को हम लोग ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं वीडियो को, तो आप लोग अपने ध्यान दीजिए। तो पहला है कि सर्वनाम होता क्या है, है ना। सर्वनाम होता क्या है, सबसे पहले यही जानने की आवश्यकता है। तो यहाँ पे जो आप लोग देख रहे हैं, यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, पर इसमें होता है सर्वनाम हम उसे कहते हैं, वैसा शब्द को सर्वनाम कहते हैं जिसमें संज्ञा के बदले इसका प्रयोग किया गया है। जे शब्द चाहे पद कर व्यवहार करल जाएला उसके सर्वनाम कहेला। मतलब कि जो भी शब्द होता है, जो भी संज्ञा के बदले में जो शब्द प्रयोग किया जाता है वही क्या सर्वनाम कहलाता है। चाहे वो मनुष्य के नाम हो, वस्तु का नाम हो, है ना, ये सब के बदले में जो शब्द का प्रयोग किया जाता है वही सर्वनाम कहलाता है। जैसे राम जाता है, है ना, राम जाता क्या है, राम सर्वनाम है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, संज्ञा है, है ना। तो वही संज्ञा को हटा के, मतलब राम को हटा के क्या बोलेंगे, वह जाता है, है ना। तो यहाँ पे वह क्या हो गया, वह हटा दिए, नहीं वह लगा दिए, तो वो क्या हो गया, सर्वनाम हो गया। तो इसी प्रकार से कहता है कि जो भी संज्ञा है, संज्ञा के बदले में उसके शब्दों को हटा के जो शब्द का प्रयोग किया जाता है वही क्या कहलाता है, सर्वनाम कहलाता है। अब अगला देखिए, कोनो वाक्य में संज्ञा के घड़ी घड़ी दोहराए से बचे के लिए भाषा में जिस शब्द कर प्रयोग हो होएला वह सर्वनाम होएला। मतलब जो भी वाक्य है जो संज्ञा के बदले में बार बार संज्ञा का इस्तेमाल हो, राम जाता है, राम खाता है, वो तुरंत तुरंत इस्तेमाल से बचने के लिए ये सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अगला है, वाक्य रचना में हमरे यदि हमेशा संज्ञा का प्रयोग करब तो वाक्य नीरस हो जाला, है ना। ये सही बात है, हम लोग बार बार एक ही बात को करेंगे तो अच्छा तो नहीं लगेगा, वो बात नीरस हो जाएगा। जैसे हम लोग घर में खाना खाते हैं, डेली हम लोग वही खाना खाएं, डेली वही सब्जी खाएं, तो हम लोगों को भी अच्छा नहीं लगेगा, है ना। तो वही चीज़ बोल रहा है कि बार बार हम अगर संज्ञा का इस्तेमाल करेंगे तो जो वाक्य बन रहा है, जो वाक्य रचना हो रहा है, वो क्या हो जाएगा, नीरस हो जाएगा, है ना। तो ये सब बात है। जैसे यहाँ पे हमने जाना सर्वनाम होता क्या है और सर्वनाम का प्रयोग क्यों किया जाता है वो हमने जाना, ठीक है। आगे अब हम लोग देखेंगे, अब देखेंगे सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, ठीक है, कितने प्रकार होते हैं।
तो है नागपुरी भाषा में सर्वनाम का सात भेद होवेला, ठीक है। कितने? सात प्रकार के होते हैं। पहला पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, निजवाचक, सवालवाचक, संबंधवाचक और आदरवाचक, ठीक है। यहाँ पे जो लास्ट है आखिरी, ये ये आदरवाचक नागपुरी भाषा के में सर्वनाम के प्रकार में होता है। आप हिंदी का जितना भी देखेंगे, हिंदी में सिर्फ कितना रहेगा, छः ही भेद रहता है, ठीक है, छः ही भेद रहता है। लेकिन ये नागपुरी भाषा है उसका में कितना भेद बोला है, सात भेद होता है, ठीक है। आगे देखिए, सबसे पहला भेद है पुरुषवाचक, ठीक है। पुरुषवाचक किसे कहते हैं? पुरुषवाचक जे सर्वनाम सत से काहेक वाला, सुनेक वाला, चाहे अन्य आदमी कर बोध हो, हो होवेला, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि पुरुषवाचक क्या होता है, जो भी सर्वनाम जो कहने वाला है, सुनने वाला है, ऐसे आदमियों का का बारे में बोध होता है, वही पुरुषवाचक कहता है। जैसे मैं बोल रहा हूँ, आप सुन रहे हैं, है ना, तो यही क्या हो गया, पुरुषवाचक हो गया। जैसे मोय, यहाँ पे मिस प्रिंट हो गया है, मोय तोर ले किताब किन लो से के ऊ ले गेलक, है ना। यहाँ पे मोय, मोय तोर ले, है ना, यहाँ पे हुआ सुनने वाला मोय, मतलब जैसे मैंने बोला कि मोय तोर ले किताब किन लो, मतलब सामने में जो मेरे सामने में है उसको मैं जो बोल रहा हूँ, क्या हुआ, मोय तोर ले, मैं कहने वाला वो सुनने वाला, तो यही क्या है, पुरुषवाचक है, ठीक है। तो वही अगला बोल रहा है, अगला बोल रहा है कि पुरुषवाचक सर्वनाम कर तीन ठो उपभेद होवेला, है ना, तीन प्रकार होते हैं, तीन उप प्रकार होते हैं पुरुषवाचक के। पहला है उत्तम पुरुष, ठीक है, क्या होता है, उत्तम पुरुष। उत्तम पुरुष किसे कहते हैं? बात, जो बात है ओके बोले वाला चाहे भाषा लिखे वाला खुद अपन लगिन ई सर्वनाम कर प्रयोग करेला। थोड़ा सा आज मिस प्रिंट ज़्यादा हो दिख रहा है, पर आप लोग एडजस्ट कीजिएगा। यहाँ पे यही बोल रहा है कि जो भी उत्तम पुरुष उसे कहते हैं जो बोलने वाला है या लिखने वाला है वो खुद के लिए इस्तेमाल करता है सर्वनाम का। जैसे मैं, मैं खुद बोल रहा हूँ, मैं खुद लिखूँगा, तो इस समय ऐसे वक्त पे उत्तम पुरुषवाचक का प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल में देखिएगा, यहाँ मोय एखन लिखत हूँ, है ना, मोय एखन लिखत हूँ, मतलब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि मैं अपने लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो भी शब्द बन रहा है वो मैं खुद अपने लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि मोय लिखत हूँ, ठीक है। और ई अगला है ई मोर लिखल ना लगे, है ना, यहाँ पे ई मोर लिखल ना लगे, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो भी बोध हो रहा है वो स्वयं के लिए हो रहा है, ठीक है, ये समझ में आ गया। आगे हम देखेंगे, आगे है मध्यम पुरुषवाचक, ठीक है। ये क्या है? पुरुषवाचक का उपभेद है। ये दूसरा है मध्यम पुरुषवाचक। स्पेलिंग बहुत मिसप्रिंट हो गया आज। बात सुनवैया वाला ई सर्वनाम कर व्यवहार होवेला। जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ, वो क्या है, मैं क्या हुआ, मैं उत्तम पुरुष हो गया, मैं अपने से बात कर रहा हूँ, मैं स्वयं से बात कर रहा हूँ। लेकिन मध्यम पुरुष क्या हो गया, मैं बोलूँगा और जो सामने वाला जो सुनेगा, तो वही बोला है जो बात सुनवैया वास्ते ई सर्वनाम कर व्यवहार होएला, ठीक है। बात सामने जो सुन रहा है वो इस वक्त में व्यवहार करेगा इसका। जैसे तोय कौन किताब ले लेबे, मतलब मैं पूछूंगा सामने वाले के कि तोय कौन किताब लेबे, तो मैं बोल रहा हूँ, वो सामने वाला सुनेगा। तो इसलिए ऐसे समय में उत्तम मध्यम पुरुष का इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगला है अन्य पुरुषवाचक। अन्य पुरुषवाचक जेकर बारे में कुछ बोलल जाए या लिखल जाए उके अन्य पुरुषवाचक कहते हैं, ठीक है। जिसके बारे में बोला जाएगा, जैसे मैं कुछ बोलूँगा किसी के बारे या उस किसी के बारे लिखूँगा, ऐसे वक्त में अन्य पुरुषवाचक का इस्तेमाल करना है। जैसे वो छोड़ा जरूर आगे बेस से कुछ करी, है ना। <clears throat> वही बोल रहा है कि मैं किसी के बारे में बोल रहा हूँ, जैसे मैं किसी को पॉइंट कर रहा हूँ, वो छोड़ा मतलब कोई भी होगा, मैं वो छोड़ा है जरूर कुछ हो आगे करी, बेसे करी, है ना। और नीचे देखिए उसमें जैसे मैं ई मन बूढ़ा घाघ देखे जात हैं, मतलब यहाँ पे जितने भी लोग होंगे उन लोगों को मैं उन लोगों के बारे में मैं बोलूँगा, है ना। तो वही चीज़ हो गया अन्य पुरुषवाचक, ठीक है। अगला है, अगला पॉइंट है सर्वनाम का, ये भेद है, और जो पिछला देखिए वो भेद था पुरुषवाचक का। तो अगला पॉइंट, अगला भेद है पुरुषवाचक का निश्चय भेद, निश्चयवाचक, ठीक है। तो निश्चयवाचक किसे कहते हैं? उ सर्वनाम जे कोनो आदमी, वस्तु, घटना मनक निश्चित बोध करायना वो निश्चयवाचक कहना। जैसे कोई भी आदमी है, वस्तु है या घटना है, उसका मतलब निश्चित, मतलब कंफर्म जो भी बात बोला जाएगा जो कंफर्म होगा, माने उसका प्रूफ है कि हाँ ये हुआ है, ये होगा, ये सब जो निश्चित है ये होना, वो निश्चयवाचक कहलाता है, ठीक है। जैसे यह किताब के जून किने खोजत रहो, क्योंकि ये निश्चय है, ये किताब है, तभी मैं ना बोल रहा हूँ कि यह किताब के मैं किने खोजत रहूँ। उसके बाद वह बाट लगिन झगड़ा होला, मतलब कोई ना कोई बात था जिसके बारे में मुझे ज्ञान है कि हाँ यही कारण है कि इसी चलते झगड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे निश्चय है, माने कंफर्म है, इसीलिए ऐसे वक्त पे सर्वनाम का, ई सर्वनाम निश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग होगा, ठीक है।
आगे है तीसरा अनिश्चयवाचक। यहाँ से हम लोगों को इसी से पता चल रहा है कि अनिश्चयवाचक मैंने बोला माने निश्चय नहीं है, है ना, निश्चय नहीं है। तो वही बोल रहा है अगला पॉइंट में देखिए कि कखनो कखनो ऐसन भी होवेला कि माफ रुकिए रुकिए हाँ, कखनो कखनो ऐसन भी होवेला कि कोनो वस्तु चाहे आदमी केर हमरे के आभास तो रहे मगर निश्चय पूर्वक ई बताए मुश्किल हो जाएला कि ऊ वस्तु का है के और ऊ आदमी कौन है के, है ना। तो यही बोल रहा है कि कभी कभी हम लोग के साथ ऐसा ज़रूर होता है कि हम लोग जो सोचते हैं वो होता नहीं है, है ना। कंफर्म हम लोग को पता नहीं रहता, मैंने अंदाज़ा लगाते हैं। तो ऐसे वक्त में अनिश्चयवाचक सर्वनाम इसको कहते हैं, है ना। जैसे देखिए कि तोय कुछ खाए पी के घर से निकलबे, हम तो बोल दिए कि तोय कुछ खाए पी के घर से निकल लेबे, है ना। तो इसमें क्या है, हम लोग को पता है कि वो आदमी खाएगा ही, निश्चय तो नहीं है, तो इसलिए ऐसे में इसको अनिश्चयवाचक कहते हैं। जैसे अगला देखिए, केखो ई बाट के, केखो ई बात के रौरे ना बताए देबे। स्पेलिंग थोड़ा, स्पेलिंग यहाँ थोड़ा मिस्टेक है, एक तो ही बोल रहा है केको ई बात के रौरे ना बताए देबे, ठीक है। तो क्या हम, मैंने तो बोला लेकिन कंफर्म है कि वो बताएगा कि नहीं बताएगा, हम लोग को तो नहीं कंफर्म है, है ना। तो वही चीज़ को यहाँ पे बोल रहा है कि अनिश्चयवाचक होता क्या है। समझ में आ गया। अगला देखेंगे निजवाचक। ये निजवाचक है, ओके, निजवाचक। वही बोल रहा है कि निजवाचक, निज शब्द का अर्थ होएला अपन, जोन जोन सर्वनाम कर व्यवहार खुद चाहे स्वयं लगिन करल जाएला, ठीक है। वैसा शब्द सबको जिसका प्रयोग हम खुद के लिए करते हैं उससे क्या कहते हैं, निज वाचक कहते हैं। जैसे मोय अपने हे शहर घूम आवो, मतलब क्या बोल रहा है, मैं अपने से बोल रहा हूँ कि मैं अपने से कोई भी शहर जाके घूम के आऊँगा, है ना, मुझे किसी का आवश्यकता नहीं है, मैं खुद से जाऊँगा और मैं अपन शहर घूम के आबो, ठीक है। और अगला बोलता है कि रौरे रहे देऊ वो अपने आप बेस हो जाई, ठीक है। जो बोल रहा है कि वो रौरे रहे दे वो अपने आप बेस हो जाएगा, वो उसको रहने दीजिए, वो हम लोगों को ऐसा कुछ करने का ज़रूरत नहीं है, वो खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। तो मतलब अपन ले, मतलब खुद अपना, है ना, वो सबका यहाँ पे बोध हो रहा है, वही क्या कहलाएगा, निजवाचक कहलाएगा, ठीक है। समझ में आ गया ना। अब हम लोग आगे जाएंगे।
आगे है सवालवाचक, ठीक है, सवालवाचक जिसको हम लोग हिंदी में, हिंदी व्याकरण में प्रश्नवाचक कहते हैं, ठीक है। तो प्रश्नवाचक, सवालवाचक से ही हम लोग को पता चल रहा है कि किसका बोध होगा, मतलब किसी के प्रति सवाल होगा, है ना, क्वेश्चन होगा, उस सब में सवालवाचक सर्वनाम कहलाएगा। जैसे यही देखिए सर, इसमें हमरे मन में कोनो वस्तु, आदमी, जीव चाहे कोनो घटना के संबंध में सवाल उठते रहेला, है ना। चाहे कुछ भी हो, आदमी के विषय में हो, जगह के विषय हो, वस्तु के विषय हो या फिर कोई घटना के विषय में, ये जो मन में जो सवाल घुसता है वही क्या है, सवालवाचक होता है। जैसे जैसे का बात के काहे चाहत हिस, है ना। जैसे कोई व्यक्ति है मेरे बगल में है, वो मुझ मुझसे उसका एक्टिविटी से मुझे पता चल जा रहा है कि वो कुछ ना कुछ कहना जरूर चाहता है, मन में मुझे लग रहा है, और वही चीज़ बात को मैं उस व्यक्ति को बोलता हूँ, का बात कहे चाहत हिस, है ना। तो यहाँ पे क्वेश्चन हुआ, सवाल हुआ, मैं उससे पूछा, ठीक है। और अगला है कौन बात ले उके मार ले, है ना। तो मैं यहाँ पे क्या हो गया, क्वेश्चन ही हो गया ना कि मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि किस बात से तूने उसको मारा, है ना। अगला है कोनो बात के नी बताइसला, वही बोल रहा है जैसे कि मैं किसी को बोलूँगा वो बताना नहीं चाह रहा, तो मैं उस वही बात को लेके बोलता हूँ कि कोनो बात के तुम्हें बताबे नहीं करिसला, माने क्वेश्चन, माने जिसमें प्रश्न का बोध हो, क्वेश्चन का बोध हो, वो क्या कहलाएगा, सवालवाचक कहलाएगा, ठीक है। आगे जाएंगे, आगे है संबंधवाचक। संबंधवाचक क्या है कि एक सर्वनाम दूसर सर्वनाम से संबंध रखेला, माने जो भी सर्वनाम है, चाहे मैं, तुम, ये सब जो है वो किसी न किसी रूप से एक दूसरे से संबंध रखते हैं, वही संबंधवाचक कहता है। आप लोग यहाँ देख लीजिए, जैसे में एग्जाम्पल में उसे देख के समझ में जरूर आ जाएगा कि ई छो ई वह छोड़ी है के, ठीक है, ई वह छोड़ी है के जेकर से किसुन बियाह करे जिद करत रहे, ठीक है। यहाँ पे दो लोगों का संबंध हुआ है ना, ई छोड़ी, ई वह छोड़ी है के मतलब जो भी छोड़ी होगी मतलब लड़की होगी, उसके बारे में हुआ, एक हुआ सर्वनाम यहाँ पे ई वह छोड़ी, यहाँ पे नाम तो नहीं बोला गया है ना, ई वह छोड़ी हो के एक हो गया। और दूसरा सर्वनाम क्या हो गया, जेकर से किशुन बियाह करत कर जिद करत रहे, मतलब यहाँ दो लोगों का, दो सर्वनाम का क्या हुआ, संबंध हुआ, दो दो लोगों का, ठीक है। समझ में आ गया? अगर जो सब बात समझ नहीं आ रहा है उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लोग पूछिए, ताकि मैं हल करने का कोशिश करूँगा। आगे है आदरवाचक, ठीक है। आदरवाचक मतलब सम्मानवाचक, ये सब होता है। यही एक नागपुरी का ऐड हो गया है इसको, ठीक है। तो वही कह रहा है सर्वनाम, ए, क्या कहते हैं, आदरवाचक क्या होता है जे सर्वनाम से आदर देवे कर भाव प्रकट होवेला वो आदरवाचक होवेला। ठीक है, जो भी बात है, जिस जो भी शब्द है, जो भी वाक्य रचना है, उसको जो हम लोग देखते हैं जिस पे आदर प्रस्तुत होता है, जो भी आदर होने का क्या है, बोध होता है, उसको हम लोग आदरवाचक कहते हैं। जैसे राउरे, तोहरे, अपने, है ना। तब हम लोग देखते हैं ये जो शब्द है वो सब का इस्तेमाल कैसे क्यों किया जाता है, कहाँ पे किया जाता है। तो पहला देखो, नागपुरी में रौरे कर व्यवहार अपन से छोट बराबर अजनबी बनकर आदर देवे के लिए होवेला। ठीक है, ये रौरे है तो इसका इस्तेमाल आदर के रूप में किया जाता है। जैसे रौरे मन कहाँ जाते हैं, है ना, मतलब आप लोग, रौरे का मतलब होता है आप लोग, तो रौरे मन कहाँ जाते हैं, ठीक है, रौरे खाना खाला, ये सब। ठीक है, और अगला है नीचे, अपने अपने कर व्यवहार आदर देकर श्रेष्ठ चाहे उच्च माध्यम है के। अपने जो अपने हैं, अपने शब्द का जो प्रयोग किया जाता है, अपने शब्द का, अपने वाक्य का जो प्रयोग किया जाता है वो क्या है, किसके लिए किया जाता है, माने उच्च लोगों के लिए, थोड़े बड़े लोगों के लिए, जो सम्मान पदवी पे उपलब्ध होंगे, उपस्थित होंगे, ऐसे लोगों के लिए अपने शब्द का प्रयोग किया जाता है। चाहे समाज कर नामी गिरामी बड़ आदमी ले इकर व्यवहार होएला। ठीक है, जैसे भी पुरोहित, ऑफिसर, नेता, कवि इत्यादि। इस लोगों के लिए, ऐसे लोगों के लिए अपने शब्द का प्रयोग करल जाएला। ठीक है, तो ये रहा आदरवाचक। ठीक है, इससे हम लोग समझ सकते हैं कि ये आदरवाचक है। आप लोगों को इससे क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है, मतलब कुछ भी सेंटेंस दे देगा, ठीक है, कोई भी सेंटेंस दे देगा, कोई भी वाक्य दे देगा, जिससे शब्द को, वाक्य को पहचानना है कि ये आदरवाचक है, संबंधवाचक है या फिर पुरुषवाचक है, मतलब कुछ भी है ना, उसको पहचानना है। क्वेश्चन रहेगा कि ये वाक्य में कौन सा सर्वनाम है। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, अब आगे देखेंगे, ओ ये लास्ट था। तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। अच्छी रीति से पढ़ाई कीजिए, अपने अपने घरों में रहिए। और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और अपने अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए। अग-, अब अगले क्लास में हम मिलते हैं। धन्यवाद।